यहाँ पे लाल बटन है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना हमेशा प्राप्त होती रहे। आज का जो स्टॉक है, जो कंपनी है Philips Carbon black limited, तो उसके बारे में हम जानेंगे कि कार्बन सेक्टर की एक बेहतरीन कंपनी है। कुछ कंपनियां जैसे goa carbon है, एक rain ind भी है जिस पे अभी काफ़ी एक गाइडलाइन आई थी कोर्ट की तरफ से, उन पे कुछ बैन लगाया गया था कि जिससे पोल्यूशन पे कंट्रोल किया जा सके। तो जनरली इस कंपनी का Philips carbon black limited company का जो प्रोडक्ट तैयार करती है तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन को फॉलो करती है कि ग्रीन एनर्जी या फिर सॉरी ग्रीन पर्यावरण को किसी प्रकार का नुकसान ना हो। एनर्जी सेक्टर में भी है ये, ग्रीन एनर्जी में। और बेसिकली इसका जो काम है ब्लैक कार्बन का है। जैसे कि अगर प्रोडक्ट्स में बात करूं कि किस प्रकार का कार्बन कहाँ कहाँ ये लोग सप्लाई करते हैं और प्रोडक्ट्स तैयार होते हैं, तो रबड़ में भी और नॉन रबड़ में भी, जैसे कि टायर्स के जो रबड़ है तो ये ब्लैक जो कलर दिया गया है रबड़ को, प्लस जैसे कि हम प्रोडक्ट्स में देखते हैं स्पेशलिटी ब्लैक में आते हैं इंजीनियरिंग के जो प्लास्टिक्स होते हैं, फूड कॉन्टैक्ट होते हैं, फाइबर जो केबल्स होते हैं, फाइबर होते हैं, प्रेशर पाइप्स होते हैं, E S D wires and cables में जो ब्लैक कलर की कोटिंग रहती है प्लास्टिक के माध्यम से, रबड़ के माध्यम से, मल्टी लेयर्ड फिल्म्स जो होती है, जो एक शीट होती है जो कई जगह यूज़ होती है, ग्लासेस में भी यूज़ होती है, और drip irrigation, general pipes, films and mouldings, inks, स्याही एंड कोटिंग्स, जो ब्लैक कोटिंग होती है गाड़ियों में और आपके बाइक्स वाइक्स में जो कुछ प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स होते हैं जो ब्लैक होते हैं, अच्छी डिज़ाइनें होती हैं, अलग-अलग तरीके के फिल्म शीट्स होती हैं, तो आप समझ गए होंगे किस प्रकार के प्रोडक्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ, है ना। तो इस तरीके से जो इनके प्रोडक्ट्स हैं बेहतरीन हैं और कुछ ही कंपनियां हैं, ज़्यादा इनमें कंपटीशन तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन फिर भी Philips carbon black, Goa carbon, ये सब दिग्गज कंपनियां हैं। तो आइए हम आज इनके बारे में, फंडामेंटल्स के बारे में बात करेंगे कि किस प्रकार का इनका व्यवसाय चल रहा है। यहाँ पर अगर हम 27 जून 2019 को भाव देखते हैं, अभी समय हो रहा है बारह बज के पैंतीस मिनट और एक सौ उन्नीस रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है एन एस ई पे Philips Carbon black limited. और लो बनाया है 108 का और हाई था 286 का, तो हाई से 50% के आसपास ही करीब ज़्यादा ही टूट चुका है। और प्रीवियस क्लोज, खैर तो कल की क्लोजिंग थी 116। और सिक्स मंथ के अगर हम रिटर्न देखते हैं तो जिन्होंने पैसे लगाए थे छः महीने पहले उनको 40% का नुकसान है, और जिन्होंने एक साल पहले लगाए थे उनको 46% के नुकसान है रिटर्न में, नेगेटिव रिटर्न है। मार्केट कैपिटल है इसकी वर्तमान जो है 2010 करोड़ की, यानी कि एक स्मॉल कैप कंपनी है, और फेस वैल्यू 2 की रह गई है। पी रेशियो की बात करें तो 5.25 की है, अर्निंग पर शेयर है 22.20 और प्राइस टू बुक है 1.25, डिलीवरी भी डिलीवरेबल है 39 पॉइंट यानी 40% के आसपास, और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। तो इस तरीके से हम इनके रिटर्न भी देखेंगे और इनके रिजल्ट्स पहले हम देख लेते हैं।
अगर हम क्वार्टर फोर के यानी दिसंबर 18 से मार्च 19 के फाइनेंशियल देखते हैं तो नेट सेल्स में जहां 945 करोड़ की दिसंबर 18 में थी, वहीं 920 की घट के हो रह गई, यानी 2.63% की डाउन साइड है। और नेट प्रॉफिट में भी जहां इनको 108 करोड़ की थी दिसंबर 18 में, वहीं मार्च 19 में हो गई चौहत्तर करोड़ के आसपास, यानी यहाँ भी डाउन साइड है 31.45% की, और मार्जिन में भी यहाँ 6.76% की डाउन साइड है। और हम देखते हैं इनके एनुअल रिजल्ट्स। अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं मार्च 19 और मार्च सॉरी मार्च 18 से मार्च 19 के बीच में कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स में जहां 18 में थी 755 करोड़ की, तो वहीं मार्च 19 में है 920 करोड़, यानी 21% की अपसाइड है, जो कि बेहतरीन है। और नेट प्रॉफिट में भी जहां चौहत्तर करोड़ के आसपास थी, वहीं अभी भी चौहत्तर करोड़ तैंतालीस लाख की होगी, तो थोड़ी सी यहाँ पे अपसाइड है जो कि नेट प्रॉफिट बराबर है, लेकिन डाउन मार्जिन में यहाँ ओपीएम में यहाँ 1.36% की डाउन साइड है, जो कि एक नेगेटिव साइन है। और इस तरीके से कंपनी क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के आने के बाद भी डाउन साइड काफ़ी देखने को मिल रहा है। प्रमोटर्स के पास है 53.56% के आसपास की होल्डिंग है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। mutual funds की पाँच स्कीम्स हैं और एफ I I I's हैं 84, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं 84 हैं, ज़बरदस्त इनकी होल्डिंग है 10% के आसपास। और कंपनी यहाँ पे टॉप सेगमेंट्स में कार्बन ब्लैक 95% और 4.53% के आसपास है, और ग्रीन पावर एनर्जी से पावर से। तो ये रहा चार्ट, एक बेसिक हम देख लेते हैं किस प्रकार से। हाई यहाँ पे था 287 का 8 अगस्त 2018 को, और लगातार फिर यहाँ गिरा, यहाँ से गिरावट चलते हुए फिर उठा, एक बार संभला, फिर नीचे की ओर डाउन साइड, फिर थोड़ा संभला और फिर डाउन साइड, और आज ये एक सौ बीस रुपये, एक सौ आठ रुपये के आसपास, अभी फ़िलहाल 120 पे आ गया, यानी आज भी हाँ थोड़ा सा बढ़ गया, मैं देखते देखते ही बढ़ गया। तो इस तरीके से 120 के भाव पे ट्रेड हो रहा वर्तमान समय में, तो अपने हाई से काफ़ी नीचे है। और हम अगर डेट देखते हैं कंपनी में कर्जा कितना है, तो यहाँ पे टोटल डेट है 686 करोड़ का ये है। लेकिन ये एक गनीमत है कि इनके पास कोई, इन्होंने कोई शेयर गिरवी नहीं रखे हुए हैं, ये थोड़ी राहत वाली बात है। अगर हम रिटर्न देखें इस कंपनी के कि 10 सालों में इसने कैसा परफॉर्म किया हुआ है, तो 10 सालों में अभी भी बेहतरीन रिटर्न है, यानी 846% के आसपास हमें रिटर्न मिल रहे हैं वर्तमान समय में। और 5 सालों में भी 645% के ज़बरदस्त रिटर्न है। 4 सालों में 441% के बेहतरीन रिटर्न है। 3 सालों में 275% के ज़बरदस्त रिटर्न है और 2 सालों में उस, अ, फोर पॉइंट यानी साढ़े चार, अ, परसेंट के आसपास रिटर्न, लेकिन एक साल से लगातार नेगेटिव में है। आपका पैसा आधे से भी ज़्यादा कम हो गया है। जिन्होंने एक साल पहले लगाया था, जिन्होंने 6 महीने पहले लगाए थे और जिन्होंने 3 महीने पहले लगाए थे उनको 30% का नेगेटिव में रिटर्न है। जिन्होंने एक महीने पहले लगाए थे उनको 17% के नेगेटिव में है। लेकिन जिन्होंने एक वीक पहले लगाया उनको दो पर, डेढ़ परसेंट के आसपास का पॉजिटिव रिटर्न है। और जिन्होंने आज पैसे यानी आज भी यहाँ पे दो two point two seven zero percent की अपसाइड है पॉजिटिव रिटर्न की। तो रिटर्न इनके बेहतरीन 10 सालों में, 5 सालों में, 4 सालों में, 3 सालों में। तो मुझे ऐसा लगता है कि कंपनी अभी एक ऐसे भाव पे मिल रही है, बेहतरीन कंपनी काफ़ी सस्ते में मिल रही है, जिस हिसाब से इसका, अ, प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, पी है। और हमें इसकी बुक वैल्यू भी देख लेते हैं। हाँ, बुक वैल्यू देखिए 102 की है, यानी कंपनी की जो नेटवर्थ निकाली गई है वो 102 के आसपास है और प्राइस भी 120 रुपये के आसपास चल रहा है, तो बुक वैल्यू के आसपास ही है, तो एक सस्ता प्राइस महसूस हो रहा है। पी रेशियो भी देखिए, इंडस्ट्री पी इसकी 6.83 की है, तो इंडस्ट्री पी से थोड़ी सी कम है और प्राइस टू बुक 1.17 के है, तो ये भी एक अट्रैक्टिव है। और अर्निंग पर शेयर भी एक अच्छा ही लग रहा है, 22.54 की है, यानी बाईस रुपये चौवन पैसे के हिसाब से। तो निसंदेह इस कंपनी में जो लोग इंटरेस्टेड हों, जो लोग कार्बन की कंपनियों में पैसा लगाना चाहते हों और जिस प्रकार से इनका परफॉर्मेंस रहा है, इनके रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए, इस वजह से और भी कई कारण हो सकते हैं। तो ऐसा कोई बहुत इसमें बड़ी न्यूज़ नहीं है जिस वजह से टूटी हुई है। तो फ़िलहाल आगे भविष्य में आने वाले समय में हो सकता है कि अच्छा रिटर्न हमें मिले। तो जो लोग भी, अ, इसमें इंटरेस्टेड हों वो ज़रूर अपनी सूझबूझ, अपनी स्टडी भी करें, है ना। कई सालों के रिजल्ट्स भी देखें, सब उपलब्ध हैं साइट पे, वेबसाइट पे उनके, और रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छी है और मुझे लगता है कि इस पर ख़रीदारी बनती है। लेकिन लंबे समय के लिए जो लोग जिनका टारगेट है 5 से 10 साल, 15 साल, 20 साल, क्योंकि अभी मैंने बताया आपको 10 साल 5 सालों में ज़बरदस्त रिटर्न दिए हैं इसने, तो अभी बहुत टूटा हुआ शेयर मिल रहा है, अपने साल से भी काफ़ी 50% के आसपास टूट गया है। तो ज़रूर इसमें, अ, जो लोग इंटरेस्टेड हो ख़रीदारी कर सकते हैं। और अपने, अ, ज़रूर एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, कोई भी स्टॉक ख़रीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी मशवरा कर लें। Thank you for watching this video friends.